नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Names World में। मैं Kamlesh Kumar. आज हम लोग जानेंगे देव का मतलब और आनंद का मतलब, मतलब कि देवा आनंद का मतलब और राशि। तो दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, आप लोग वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों आप लोग वीडियो देखने के बाद कमेंट तो अच्छा अच्छा करते हैं मगर वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं दोस्तों। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप सभी को बता दें सबसे पहले देव का अर्थ। तो देव का अर्थ होता है भगवान। भगवान को हम लोग देव कहते हैं, या राजा को भी देव कहा जाता है, प्रकाश को भी देव कहा जाता है, और स्वर्गीय को भी देव कहा जाता है। और दोस्तों जो हम लोग आसमान में बादल देखते हैं उसको भी देव कहा जाता है। तो इतने सारे अर्थ होते हैं देव के। तो चलिए अब जानते हैं कि देव नाम किसका होता है। तो हिंदू धर्म में लड़कों का नाम होता है देव। हिंदू धर्म में जो बच्चे होते हैं, जो लड़के होते हैं, उनके लिए देव नाम रखा जाता है, क्योंकि यह काफ़ी अच्छा नाम है और इसका अर्थ भी काफ़ी अच्छा है। अगर आपका नाम देव है या आप अपने बच्चे का नाम देव है, देव रखना चाहते तो रख सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं देव का राशि क्या होता है। तो देव नाम के लोगों का राशि होता है मीन। ये मीन राशि के होते हैं। क्यों होते हैं? तो मीन राशि का स्वामी ग्रह गुरु होता है। भगवान विष्णु यानी सत्यनारायण भगवान को मीन राशि का आराध्य देव माना जाता है। तो दोस्तों चलिए अब जानते हैं कि देव नाम के लोगों के लिए कौन सा, उम, अंक जो है शुभ होता है। तो इनके लिए चार और दो का जो संख्या होता है, जो अंक होता है, वो काफ़ी शुभ होता है। और अगर ये चार और दो के नाम से कोई भी काम को शुरू करते हैं तो काफ़ी मतलब काम में सक्सेस मिलता है। देव नाम की राशि मीन है और इस नाम के ज़्यादातर लोगों को की अध्यात्मक में रुचि होती है। देव नाम के लोगों के लिए मन की शांति ज़्यादा मायने रखती है। देव नाम वाले शांत मन के होते हैं। इन्हें किसी तरह की अशांति पसंद नहीं होती। इन्हें लड़ाई झगड़ा बिल्कुल पसंद नहीं होती। अगर देव नाम के लोगों के विचार को असहमियत दी जाए तो इन्हें अच्छा लगता है। इन्हें मतलब इनके सामने अगर लड़ाई झगड़ा नहीं किया जाए तो ये बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं आनंद के बारे में। तो दोस्तों आनंद एक टाइटल है, जैसे देवा आनंद देव के साथ लग गया, जैसे राज कपूर तो कपूर एक टाइटल है, जैसे प्रियंका चोपड़ा तो चोपड़ा एक टाइटल है। दोस्तों ये था अर्थ देवा आनंद का। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उन सभी लोगों के पास भेजें जिनका नाम dev anand है, ताकि उन्हें उनके नाम का मतलब पता चले। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नाम के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।